एडूकेशन इस दे की टू सक्सेस जी हाँ, शिक्षा सफलता की कुण्जी है शिक्षा हम सभी का अधिकार है और इस बात को दमाग में रखते हुए 9 जून 2014 से नैशनल बोर्ड अफ कम्प्यूटर एडुकेशन यानी NBCE की शुरुवात हुई भारत सरकार द्वारा अनुमोदित और अंतरराश्ट्रिय पुरसकार से सम्मानित सर्व भारतिय कम्प्यूटर सिक्षा संस्थान है नैशनल बोर्ड अफ कम्प्यूटर एडुकेशन जिसके पूरे भारत वर्ष में 1300 से भी ज्यादा स्टडी सेंटर फैले हुए हैं हमारा लक्ष एक ही है पढ़े लिखे बेकार नहीं काम करने वाले ने पुन आदमी बनाना और इसलिए NBCE के हर एक सेंटर में है अत्याधुनिक कम्प्यूटर लैब जहांपे प्राक्टिकल शिक्षा पर ज्यादा ध्यान दिया जाता है इसके अलावा हैं अनुभवी शिक्षक और सही गुनवत्ता के स्टुडी मेटेरियल्स इतनी सारी सुविधाएं प्रदान करने के लिए ही आज NBCE सफलता की बुलंदियों को छू रहा है वर्ष 2016 और 2017 में NBCE को राष्ट्रिय पुरस्कार मिला और वर्ष 2018 में आमंत्रन मिला इंडो भूतान फ्रेंड्शिप समिट में जिसका आयोजन भूतान की राजधानी थिम्पो में किया गया था और वहीं NBCE को साउथ एशिया का सर्वस्वेस्ट कम्प्यूटर सिक्षा संगस्थान का सम्मान प्रदान किया गया भारत वर्ष अब डिजिटल हो रहा है और इस डिजिटल इंडिया बनाने के लक्ष में NBCE अपने स्टडी सेंटरों के जरिए बहुत सारे जनहित के काम में जुटा हुआ है जैसे की आम आदमी को दमाग में रखते हुए पिछले कई वर्षों से NBCE निशुल्क या सामान्य कोर्स फी से बहुत सारे प्रोजेक्ट करवा रहा है इप्रवेश प्रोजेक्ट इनमें से एक है निशुल्क कंप्यूटर सुक्षा प्रदान करनी की दिशा में सफल हुआ है इप्रवेश प्रोजेक्ट अर्थात गेटवे ओफ इसिक्षा इसके अलावा डिजिटल भारत मिशन 2020 प्रोजेक्ट जिसके माध्यम से सिखाया जाता है कि कैसे रोजमर्रा के कामों को आनलाइन किया जा सकता है और है स्मार्ट इंडिया टेली प्रवेश NBCE Skill Development आ दे इन सब के साथ-साथ NBCE अपने छात्र शात्राओं को अलग-अलग करियर कोर्स करवा कर अपने जौब पोर्टल के माध्यम से नौकरी के लिए सहायता प्रदान करता है पूरे भारत वर्ष में फैले हुए Study Center डिरेक्टरों को प्रोच साहन देने के लिए हर साल एक जगमगाता Award Function आयोचित किया जाता है जहां समाज के जाने माने हस्तियां जैसे International खिलाडी Motivational Speaker वर लेखक Athlete, राष्ट्रियस्तर के अभिनेता गायक और समाज सेवियों के हाथों से डिरेक्टरों को सम्मान प्रदान और देश विदेश में घूमने का मौका दिया जाता है 2018 सेशन में कुछ डिरेक्टरों को कोवा और बैंककॉक जाने का मौका मिला सिर्फ शिक्षा की क्षेत्र में ही नहीं बलकि सामाज की क्षेत्र में भी कुछ जनहित के काम में आगे बढ़ रहा है NBCE जी हाँ जैसे के अनात बच्चों को आहार प्रदान करना कपड़ा प्रदान करना और पढ़ाई का समान देकर उन्हें प्रुसाहित करना और तो और रास्ते पर रहने वाले बच्चों और पिछडे वर्क के लोगों को विशेश सहायता प्रदान करना इनका लक्ष है इसके अलावा ब्रिक्षा रोपन जैसे चनहित के कारी भी किये जा रहे हैं और ये सब संभव हुआ है क्यूंकि NBCE के पास है 1300 से भी ज्यादा सदस्यों का एक परिवार और Active Head Office टीम मेंबर जो की हर वक्त सब के लिए समाज के लिए काम कर रहे हैं तो आएए हम सब एक साथ NBCE से जुड़ जाएं और देश को आगे बढ़ाने में NBCE की मदद करें जुड़ने के लिए लॉग आउन करें www.nbceskillindia.in में और कॉल करें टोल फ्री नमबर 1-800-53-221-22 में या फिर वाट्साप करें 9874-759-360 पर या फिर National Board of Computer Education के YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद धन्यवाद National Board of Computer Education National Board ofohl National Board of Education झाल झाल